कृष्णा डिजिटल स्कूल प्रस्तुत करता है ये बुग डॉक्टर एस जैशंकर के द्वारा लिखी गई है अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो वीडियो में खो जाए उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकॉन को प्रेस कर दे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं किसी देश की सुरक्षा कर सकता है इंटरनेशनल रिलेशन्स की लिबरल विजारधारा के लोगों ने मौर्गन थाओ के इन विजारों की बहुत आलोचना की थी इनका माना था कि युनाइटेड नेशन्स जैसी अंदराश्टिय संस्था देशों के बीच स्ट्रगल को खत्म कर सकती है लेकिन 1939 से 1945 तक चले दूसरे वीश युद्ध और उसके बाद शुरू हुए कोल्ड वार ने हैंस मौर्गन थाओ की बात को दुबारा सही साबित कर दिया कि लगभग सभी देश आपस में लड़ाई के लिए हमेशा तयार रहते हैं मुखे रूप से अमेरिका और रूस के बीच साल 1947 से 1991 तक चले कोल्ड वार के बाद हाला थोड़े बतले और आपस में लड़ने की बजाए सभी देश साथ मिलकर एंवाइरमेंट को बचाने और नुकलियर हत्यारों को खत्म करने के लिए काम करने लगे इस दोर में ऐसा लगा जैसे रियालिस्ट विचारधारा के प्रिंसिपल्स बेकार होने लगे हैं लेकिन बीते कुछ सालों में दुनिया में चीन का एक बड़ी शक्ती एक बड़ी महाशक्ती के रूप में उभर कराना और रूस का यूरोप के देशों पर हमला करना ये दिखाता है कि आज भी लड़ाईयां पूरी तरह से बंग नहीं हुई है आज अमेरिका एक डूपती हुई शक्ती के रूप में नजर आ रहा है और भारत के पड़ोस में चीन एक महाशक्ती बन रहा है ऐसे में चीन भारत के लिए सुरक्षा के नजरिये से एक गंफीर खत्रा भी है फिलहाल बदलती हुई इस दुनिया में भारत को अपनी विदेश नीती को बहुत सीरियस होकर तै करने की जरूरत है भारत को ये फैसला करना होगा कि दुनिया में शक्ती के इस बदलते हुए संतुलन को हमें किस तरह से अपने फाइदे के लिए इस्तिमाल करना है और इसी बीच भारत के विदेश मंतरी सुब्रा मनियम जयशंकर ने दौ इंडिया वे नाम की एक कमाल की किताब लिखी है जिसमें उन्होंने डिटेल में बताया है कि आने वाले समय में भारत अपनी विदेश नीती को किस तरह चलाने वाला है दा इंडिया वे किताब में पुराने लिबरल प्रिंसिपल्स की बजाए एस जैशंकर ने रियलिजम करोख किया है जहां वो मांगते हैं कि सभी देशों का अपना एक नैशनल इंट्रेस्ट है और उसे पूरा करने के लिए सभी देश आपस में स्टगल करते हैं एस जैशंकर भारतिय विदेश मंतरी बनने से पहले भारत की ओर से दूसरे देशों में डिप्लोमेट भी रहे हैं इसलिए उन्होंने पिछले 40 सालों में भारत की विदेश नीती को गहराई से देखा और समझाए अपने कारेकाल के दोरान वो मॉस्को, वशिंग्टन, सिंग अलग नजरिया है। मॉस्को में रहने के दोरान एस जैशंकर ने रूस की ग्रेट पावर पॉलिटिक्स को भी बहुत करीब से देखा है। और दूसरी तरफ इस्टन देश जापान में उन्होंने इस्ट एशिया की राजनीती को भी समझनी की कोशिश की है। जहां एक और योरोप के प्राग और बूटा पेस्ट ने उन्हें इतिहास की सेंस्टिविटी से रूबरू करवाया तो श्री लंका में उन्होंने मिलेटरी और पॉलिटिक्स को एक साथ काम करते देखा। इसके बाद साल 2009 में वो चीन पहुँचे वो भी उस दोर में जब दुनिया में भारी एकॉनोमिक मंदी आचकी थी। चीन में रहकर एस जैशंकर साल 2009 के बाद बदलती दुनिया के भी गवाबने थे। वहीं साल 2009 की आर्थिक मंदी से लेकर साल 2020 की कोविट महामारी तक दुनिया की राचनीती को समझते हुए भारत के लिए उसमें क्या पॉसिबिलिटी अवत का लैसिश और पानिपत सिंड्रोम। नहीं होती कि दुनिया की बहुत बड़ी शक्ती उनके राचे तक पहुँच गई क्यूंकि वो तो अपने खेल में ही मस्त थे। आज चीन नाम की एक वैसे ही बड़ी शक्ती भारत के बगल में अपना डेरा डाल रही है। आवत के नवाबों की तरह ऐसे खत्रे को नजर अ दास करने के गलती आज का भारत नहीं कर सकता। आज बदलती दुनिया में अपनी जगा खोज रहे भारत के लिए ये जरूरी है कि वो चीन के इस उदय या डिवलप्मेंट को देखकर उससे इंस्पिरेशन ले। लेकिन उसके साथ इस घटना से वर्ल्ड पॉलिटिक्स मे पढ़ने वाले प्रभाव और भारत पर होने वाले इसके असर पर चर्जा भी होनी चाहिए। अमेरिका पर देख सकते हैं जो भी तक कई सालों में एक बड़ी ग्लोबल पावर बन कर दुनिया भर में अपनी बात मनवा रहा था। लेकिन चीन के उदय से उसका प्रभाव भी फीका पड़ता नजरा रहा है। हमारे आँक बंद कर लेने से असलियत में कुछ नहीं बदलता बलकि उनका जो प्रभाव होना होता है वो तो होकर ही रहता है। भविश में हमारे देश को प्रभावित करें उससे पहले उन्हें समझ कर उन पर काम करना बेहतर होता है। वरना भारत के इतिहास में तो पानीपत सिंड्रोम का रिकॉर्ड रहा है। अब पानीपत सिंड्रोम पानीपत के लड़ाई से निकला एक शब्द है जब विदेशी हमलावर लड़ाईयां लड़ते हुए भारत के बीचो बीच पहुँच गए और भारत के लोगों को उसकी खबर तक नहीं थी। इसलिए भारत की फॉरेन पालिसी में लापरवाही को पानीपत सिंड्रोम नाम दिया जाता है। अथानवे के परमाणू परिक्षां। ये कुछ ऐसे फैसले थे जिनसे हमने इतिहास में हुई कुछ भूलों को सुधारने की कोशिश की थी। लेकिन अब पहली बार हम उन भूलों से निकल कर वर्ल्ड पॉलिटिक्स में एक सीरियस भूमिका निभा रहे हैं। दुनिया म रिलेशन्स को सभानना इतना आसान काम होता भी नहीं है। और आज तो दुनिया के हर एक देश में नेशनलिजम की भावना लगातार बढ़ती जा रही है। तो इसलिए आज के वर्ल्ड और को चलाने वाली मुक्य भावना है कॉम्पिटिटिवनेस। ग्लोबल स्टेज प चीन का उताय हो रहा है। लेकिन इसे समझने के लिए हमें एक देश के रूप में चीन के करेक्टर को भी ध्यान से देखना और समझना होगा। भारत के लिए चीन का बढ़ता हुआ प्रभाव कई सारी नई चुनोतियां लेकर आया है। इन चुनोतियों को समझ कर एक भारत पर गहरा प्रभाव पढ़ने वाला है। ग्लोबलाइजेशन उस प्रक्रिया का नाम है जिसमें देशों के बीच व्यापार के रास्ते खुल जाते हैं और टेक्स को कम कर दिया जाता है। ऐसे में दुनिया एक छोटे गाउं की तरह बन जाती है। जहां किसी भी दे देशों के लिए भी खोल कर किसी देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाया जा सकता है। ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत हुई दूसरे विश्वयुद के दो दशक बाद जहां चीन ने तो ग्लोबलाइजेशन का पूरा फाइदा उठा कर अपनी देश में तरक्की के हम ग्रोथ करेंगे या नहीं बलकि सवाल ये है कि हम इस बदलती हुई दुनिया में अपने आपको कहां रख पाएंगे। आजादी के बाद भारत एक ऐसी स्थिति में था जहां दुनिया में दो बड़ी महाशक्तियां थी एक United States of America और दूसरा Soviet Union उस दौरान भारत ने दो इसकी एक जलक हमने 2005 की भारत-अमेरीका न्यूकलियर डील में भी देखी। आज तो दुनिया में अमेरीका भी अकेली शक्ती नहीं रह गया है। दुनिया के कई हिस्सों में अलग-अलग देश छोटी-छोटी शक्ती बन कर उभर रहे हैं। ऐसे में भारत के लिए एक मिल साथ ही हमारे लिए ये जरूरी भी है कि हम ग्लोबलाइजेशन के मामले में चीन के एक्सपिरियंस का पूरा फाया उठाएं। भारत के लिए एक सबख तो यही है कि हम चीन की तरह दुनिया को ये बताते रहें कि दुनिया को अलग-अलग मुद्दों पर हमारी जरूरत प खुद के पास अपने इतिहास में चानक के नाम का एक महान इनसान हुआ था जिसने अर्थ शास्तर नाम की एक जबरदस्त किताब लिखी थी कि एहमियत समझाने की कोशिश करते हैं। और उस विश्वास की धजियां उड़ा दी। 1950 के दशक वाले उस समय से चलकर आज एक कीसवी सदी के दूसरे दशक तक हम ऐसे दौर में पहुंच चुके हैं जहां हाई पावर को समझते हुए अपने नेशनल इंट्रेस्ट को बचा कर रखना हमारे लिए एक आप्शन होन में कॉंपिटीशन भी दिन बदिन कहरा होता जा रहा है और यही वजा है कि हर एक देश ज्यादा से ज्यादा देशों के साथ अपने संबंध बनाना और बने हुए संबंधों को मस्बूत करना चाहता है भारत के लिए यहां सबसे जरूरी है कि वर्ल्ड आर्डर को नियमो मिलकर बाचीत करते हैं तो इसको मल्टी लेटरिलिजम कहा जाता है लेकिन आज तो मल्टी लेटरिलिजम की ये भावना लगातार खत्म होती जा रही है और इसे निपटना भी भारत के लिए एक चनौती साबित होने वाला है कुछ हिस्टॉरिकल गलतियां और आगे का रास बाचाओं को खबर तक नहीं होती थी और इस एपिसोड की शिरुवात हम भारत की विदेश नीती में हुई कुछ भारी गलतियों से करेंगे जिनका प्रभाव हम पर आज तक देखने को मिला है विदेश नीती में हुई गलतियों पर चरचक करने पर भारत की फॉरिन पॉल स्पेस मिलने लगा क्योंकि विभाजन ना होने पर ना तो कभी पाकिस्तान बनता और ना ही चीन को दक्षण एशिया में उसका सहीयोगी मिलता इस तरह विभाजन की वजह से बने पाकिस्तान ने चीन को दक्षण एशिया में अपना प्रभाव बढ़ाने का मौका दे दिय दूसरी बड़ी गलती थी भारत में economic liberalization को देरी से शुरू करना आजादी के बाद भारत ने अपनी economy को पूरी तरह सरकार के control में रखा था यानि यहां की सारी industries या तो सरकार खुद चलाती थी या उन्हें चलाने के लिए सरकार से इजाज़त लेनी होती थी और तो और भारत में विदेशी निवेश भी बहुत कम था क्योंकि लाइसेंस और सरकारी रुकावड इतनी ज्यादा थी कि कोई विदेशी कमपणी भारत में industry खोल ही नहीं सकती थी वहीं दूसरी ओर चीन में 1970 के दशक में economy को पूरी तरह खोल कर आर्थिक विकास की शुरुवात हुई जो काम भारत में 1990 के दशक में जाकर हो पाया दोनों देशों की reforms की समय में 15 सालों का अंतर था और इन 15 सालों में चीन economic growth के मामले में भारत से कहीं ज्यादा आगे निकल गया भारत के इतियास की तीसरी सबसे बड़ी गलती थी nuclear options को देरी से इस्तिमाल करना energy का एक बहुत बड़ा source nuclear energy है जिसे हम परमाणू energy भी कह सकते हैं ये ना सिर्फ energy के रूप में हमारे काम आ सकती है बलकि एक खतरनाख हतियार के रूप में भी इसका इस्तिमाल किया जा सकता है जहां अमेरीका ने परमाणू हतियार 1945 में ही बना लिये वहां भारत को ऐसा करने में 1974 तक का इंतिजार करना पड़ा और इस वज़ा से भारत जो रुद्बा वर्ल्ड ओर्डर में बहुत पहले हासिल कर सकता था उसे पाने के लिए देश को कई सालों का इंतिजार करना पड़ा इन गलतियों से सबख लेते हुए आज भारत के पास ये मौका है कि वो नेबर हुट फर्स्ट जैसे अप्रोच अपना कर अपने एकॉनमिक और सोशल रिष्टों को बहतर बनाते हुए भारतिय सब कॉंटिनेंट में अपने पक्ष में माहौल तयार कर सके नेबर हुट फर्स्ट पॉलिसी के तहट भारत को अपने पड़ोसी देशों की मदद के लिए हमेशा सबसे पहले आगे आना होगा और कई मामलों में तो अपने देश से भी पहले अपने पड़ोसीयों की फिक्र करनी होगी इसके साथ ही भारत को अपने नेबर हुट का विस्तार इस्ट और वेस्ट दोनों ओर के देशों में करना होगा क्योंकि अब तक पारम परिक रूप से भारत दक्षिन एशिया को अपना पड़ोसी मानता आया है लेकिन अगर हमें दुनिया में अपना प्रभाव जमाना है तो दूर दक्षिन पूर्व के देश जैसे इंडोनेशिया थाइलेंड आदी के साथ भी अपने संबंध बनाने होगे और वेस्ट में योरोप और अमेरीका तक दोस्ती पढ़ानी होगी और अपनी समुधरी सीमाओं को सिक्योरिटी के नजरिये से देखकर भारत को अपना इंटरनेशनल वीजन बढ़ाना होगा भारत के लिए यही वक्त है कि वो अमेरीका के साथ अपने अच्छे संबंध बनाए चीन को मैनेज करे योरोप से अपना फायदा निकाले रशिया के साथ अपने संबंध दोबारा मस्पूत करे जापान को वर्ल्ड पॉलिटिक्स में लेकर आए अपने नेबर हुट को इस समय भारत की अप्रोच होनी चाहिए कि हम दुनिया के दूसरे देशों को अपने साथ कमफर्ट फील करवाएं क्योंकि जिस भी देश के साथ हम संबंध बनाने की कोशिश करेंगे उसके मन में हमारे लिए जरूर शक होगा ऐसे में भारत को जरूरत है कि उसे ना सिर्फ दूसरे देशों से इज़त मिले बलकि उनसे प्यार भी मिले इसके साथ ही भारत को अपनी नेशनल सिक्योरिटी को भी अटेंशन देनी होगी इसके लिए अगर उसे ग्लोबल लेवल पर अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए अपनी पोजीशन में बदलाव भी करना पटने में भी दुनिया की मदद करनी होगी और ऐसे ही दूसरे हुमिलिटेरियन असिस्टेंट जैसे ग्लोबल मुद्दों पर भी खुल कर काम करना होगा भारत को दुनिया के साथ साजहदारी करने के लिए अपनी खुद की डिप्लोमेटिक टरम्स बनानी होगी दि इंड क्योंकि दुनिया ने देखा है कि जब लगभग हर एक देश वैक्सीन की कमी से जूच रहे थे ऐसे में भारत ना सिर्व अपने परोसी देशों में बलकि दूर ब्राजील और योरोप के देशों में भी वैक्सीन एक्सपूर्ट कर रहा था ये सच है कि किसी भी देश की मि करने रमान होता है आज की समय में कोरियन कल्चर के दुनिया भर में बढ़ते प्रभाव की वजह से दक्षन कोरिया की सौफ्ट पावर लगतार बढ़ती जा रही है और इस वजह से कोरियन ड्रामे से लेकर कोरियन पॉप म्यूजिक और सिनेमा वेब सरीज आदी भी दुनि नेशनल डे ओफ योगा और आयुर्वेद का प्रचार यहां तक कि भारत जब क्लोबल प्लेटफॉर्म पर हिंदी में अपनी बात रखता है तब भी ये दुनिया के लिए एक संदेश होता है कि भारत अब दुनिया के हर बड़े छोटे देश के साथ बढ़ाबरी जाता है भारत के पॉलिशी मेकर्स को अपनी विदेश नीती में रियालिस्ट अप downs को अपनाना होगा यानि भारत को ये समझना होगा कि दुनिया के देश लगातार एक दूसरे के साथ संखर्श करते रहते हैं और भारत भी इनसे बच नहीं सकता दुनिया में बख़ते nationalism की वच व पर रहे हैं तो वहीं रूस का फोकस अब बाहर की दुनिया में उतना नहीं रह गया है जितना सोवियत यूनियन के समय पर था। यूरोप भी आज अपनी वैल्यूज और अपने इंट्रेस्ट के बीच में बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहा है और रही बात जापान की तो वो हमेशा से ही अपने हिट की बातें करता रहता है ऐसे में भारत के पास भी यही रास्ता है कि वो भी वही काम करे जो बाकी दुनि जाये नहीं दुनिया के साथ भारत का जो संबंद बनेगा उसे सिर्फ इस नजरीय से नहीं देखना चाहिए कि भारत अपने इंट्रेस्ट पूरे कर रहा है बलकि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास की जो अप्रोच भारत की टुमेस्टिक पॉलिटिक्स में इस्त भारत आज बड़ी एकॉनमी है इसलिए क्लाइमिट चेंज यानि एन्वार्मेंट और प्रदूशन के बारे में बात करते हुए भारत को नजर अंदाज करना दुनिया के लिए संभव नहीं रह गया है और तो और भारत के लोग पश्चिम के कई बड़े देशों में डॉक्टर, इंजीनियर और कमपनियों के CEO हैं इसलिए भारत को बाचीत के सेंटर में रखे बिना किसी देश का काम नहीं बने वाला है ऐसे में हमारे पास ये एक मौका है कि हम अपना प्रभाव दुनिया में बढ़ाते जाएं और इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक मस्पूत फॉरिन पॉलिसी की अगले एपिसोड में इस किताब के लेखक और भारत के विदेश मंत्री S. जैशंकर अपनी नजर से भारत की फॉरिन पॉलिसी को समझाने की कोशिश करेंगे S. जैशंकर की नजर में भारत की फॉरिन पॉलिसी The India Way किताब की समरी की दोरान अब तक हमने इतिहास में हुई भारत के गलतियों की चर्चा की और globalization के बात इस बदलती हुई दुनिया में भारत क्या रोल निभा सकता है उस पर भी बात की हमने ये भी जाना कि किताब में लेखक ने बहुत बारीकी से आज की दुनिया में चल रही राजनीती का प्योरा दिया है और ये सब इसी लिए मुम्किन हो पाया है क्यूंकि लेखक खुद भी दुनिया के कई देशों में भारत के डिप्लोमेटर हैं दोस्तों अब किताब पर चड़चा करते हुए इस एपिसोड में हम लेखक के डिप्लोमेटिक जीवन के अनुभव के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि उन अनुभवों के आथार पर लेखक और भारत की विदेश मंतरी ऐसी जैशनकर ने भारत के लिए क्या उपाय पड़ा था. 1970 के दशक तक ये तीनों देश भारत के ग्लोबल इंटरेस्ट के लिए खत्रा साबित हो रहाए थे. एस जैशनकर अपनी इस बुक में आगे ये भी बताते हैं कि अपनी डिप्लोमेटिक जिंदकी के पहले भाग में उन्होंने कोल्ड वार और पॉलिटिकल इसलाम का उदे देखा था और इसी से आगे चल कर सोवियत यूनियन बिखर गया जिसका प्रभाव भारत पर लंबे होई शक्ती के रूप में स्थापित किया लेखक का ऐसा माना है कि सिर्फ दुनिया नहीं बदल रही है बलकि भारत के लोगों की कैपेबिलिटी उनके सपने और उनकी प्रायोरिटी में भी लगातार बदल रहा है कोल्ड वार के खत्म होने के बाद दुनिया में कई सारी श अशिया के उसके साथी देशों से मिलकर बनी हुई एक यूनियन थी जो साल 1991 में रूस के ये साथ ही सोवियत यूनियन से अलग हो गए और यूनियन बिखर गए उस वक्त जब यूनियन बिखरा तो थोड़े समय के लिए दुनिया की इकलौती महाशक्ती अमेरीका ही था ल यूक्लियर डील साइन की तो वहीं चीन के साथ भी व्यापार में लगा रहा इससे भी आगे आज यहां भारत कोड्री लेटरल सेक्योरिटी डायलोग में भाग लेकर जापान और अमेरीका के साथ खड़ा है तो वहीं शंगाई कॉपरेशन और्गनाइजेशन की अफगानिस्तान को भारत दोस्ती का हाथ देता है तो वहीं इसके बदले में भारत को हमेशा आतंकी हमलों से जवाब दिया जाता है इसके साथ साथ दूसरी और अफगानिस्तान में चल रही समस्याएं भी भारत की सिक्योरिटी के लिए खत्रे का काम कर रही है अब चाहे अफगानिस्तान की इस हालत कदोश हम ब्रिटेन, अमेरिका और रशिया जैसी इंपीरियल ताकतों को दें या खुद अफगानिस्तान के मिस जज्जमेंट को। ग्लोबल पावर पॉलिटिक्स में अपनी भागिदारी देखना भारत की बढ़ती हुई ताकत का सिर्फ एक एलिमेंट है। इसके अलावा भी ग्लोबल और में आने वाले समय में भारत को कई बड़ी भूमिकाई निभानी होंगी। में इतनी सारी शक्तियां उभर कर आ गई हैं कि अमेरिका का प्रभाव लगातार घटा जा रहा है। वहीं दूसरी और सही समय पर सही फैसले लेने की बतौलत चीन अमेरिका के मुकाबले की बड़ी शक्ति बन कर दुनिया के सामने आ गया है। लेकिन अमेरिका के साथ ऐसा क्या हुआ कि क्लोबलाइजेशन के बाद वर्ल्ड पॉलिटिक्स में उसका रोल धीरे धीरे बतलने लगा। इस एपिसोड में हम इसी सवाल के जवाब ढूनेगे। सन 2016 में अमेरिका में राष्टपती पत के लिए चुना हुए और डोनल्ड टरम्प अमेरिका के राष्टपती चुन लिये गए। ठीक इसी दोरान इस्ट में चीन अपनी शक्ती लगातार बढ़ाता जा रहा था। उसकी एकॉनमी दुनिया में सब को पीछे रखकर अब अमेरिका के बराबर आने को तैयार थी। और उसकी सेन ताकत के मामले में अमेरिका से तो पीछे थी। मगर टेकनलोजी के मामले में वो अभी से अमेरिका को टकर देने लगा था। ये ऐसे हाला थे जैसे दूसरे वर्ड वार के बाद सोवियत यूनियन और अमेरिका के बीच हो गए थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमेशा दो शक्तियों को आपस में लड़ते ही रहना होता है। उन्निस्वी सदी के दौरान दुनिया ने देखा कि ब्रेटन और अमेरिका दुनिया की दो बड़ी शक्तियां थी। लेकिन दोनों आपस में मिल जूल कर काम किया करती थी। अमेरिका और चीन को भी ऐसी ही किसी नीती पर चलना होगा अगर वो इस संघर्ष को टालना चाहते हैं। इसके साथी दुनिया में एक और बड़ी खटना खट रही है। आज globalization की वज़ा से दुनिया भर के देशों में नेशनलिस्ट, कैंडिडेट्स, संसद में अपनी जगा बना पा रहे हैं। अमेरिका में भी इस तरह के political बदलाओ पहले कभी नहीं आए थे। और इसके पीछे एक बड़ा कारण global supply chain और technology का असर भी है। क्योंकि जो देश technology पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान देगा, वही दुनिया को प्रभावित करता रहेगा। और दुनिया की बड़ी ताकतों ने ये बात समझ ली है। मगर अमेरिका और चीन जैसे बड़े देशों के बीच व्यापार को लेकर जो dispute यानि मदभेद हैं, उनके बढ़ते रहने पर अमेरिका धीरे धीरे अपनी industrial policy को अपने national interest के लिए बदल सकता है। फिलाल दुनिया में जितने भी विवाद आज खड़े हो रहे हैं, वो देशों के बीच relationship, politics, society, business, धर्म और market से जुड़े माबलों की वचासे हो रहे हैं। इन ही वज़ों से चीन और अमेरिका के बीच बढ़ते हुए टकराओं के क्या नतीजे निकलेंगे इसके बारे में कुछ भी कहना अभी मुम्किन नहीं है। लेकिन हाँ, इतना कहा जा सकता है कि दोनों देशों के टकराओं में सबसे जरूरी रोल होगा टेकनॉलोजी का। इन बगरते हुए हालात में भारत अपने लक्ष को पूरा करने के लिए क्या कर सकता है। तो इस सवाल का जवाब आज वर्ल्ड पॉलिटिक्स के दो सबसे बड़े प्लेयर्स पर डिपेंड करता है। और ये दो प्लेयर्स हैं, अमेरिका और चीन। हालाकि ये पहली बार नहीं है कि जब भारत किन ही दो बड़ी शक्तियों के बीच फसा हुआ हूँ। इस से पहले भी कोल्ड वार के दोरान भारत, अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच अपनी पॉलिसी मेकिंग की आजादी बचानी की कोशिश कर रहा था। साल 1962 की चीन से लड़ाई के बाद भारत का जुकाओ अमेरिका की तरह बढ़ता गया क्योंकि इन महाशक्तियों की हम से दूर रहने की उसकी नौन एलाइन्मेंट की नीती लड़ाई की स्थिती में काम नहीं आई। फिर साल 1971 में अमेरिका, चीन और पाकिस्तान जब एक तरफ हो गए तो भारत सोवियत यूनियन की ओर किसक गया। लेकिन जो भी हो मुसीबत के वक्त भारत को हमेशा ही बीच का रास्ता चुनना पड़ा है। लेकिन साल 2005 की भारत-अमेरिका न्यूक्लियर डील के बाद अब ये संभव नहीं रह गया कि भारत पूरी तरह से बीच कर रास्ता पना ले। न्यूकलियर डील ने भारत को अमेरिका का एक बड़ा सेहोगी तेश बना दिया है। भारत को अब अमेरिका की नजर में वो पिक होते जा रहे हैं। इस तरह हमें रिस्क लेने से बचने की आदत पढ़ती जाएगी और हम नई अपोचिनिटी की तलाश करना बंद करतेंगे। जो आम तोर पर अच्छे नहीं माने जाते हैं। इसलिए भारत को भी अपने आपको ऐसे हालात के लिए पहले से तयार कर लेना चाहिए। लेकिन बिना स्टेटिजिक क्लारिटी के ये सब करना आसान नहीं होगा। यानि भारत को ये पता होना चाहिए कि उसे वर्ल्ड पॉल किसी बाहर के देश की दखल अंदाजी को भी रोकना होगा। आज हम जिस दौर में ची रहे हैं वहाँ ग्लोबलाइजेशन को इतनी अच्छी नजर से नहीं देखा जा रहा है। जैसा कि कुछ दशक पहले तक देखा जा रहा था। ग्लोबलाइजेशन का दौर भले जा र भाव पढ़ने वाला है। और इस टकराओ की वजह से कई देशों के सोचने के तरीकों में भी बदलावाएगा और नए एटिट्यूट का भी जन्म होगा। साथी इन बदलावों को दुबारा ठीक नहीं किया जा सकेगा। क्योंकि इस टकराओ के खत्म होने के बाद दुन और जब भी देशों के बीच टकराओ बढ़ता जाता है तो उन्हें कम करने के लिए इनका इस्तिमाल किया जाता है। ये ताकतें माकेट की अस्थिरता और कॉन्फिलिक्ट से निकलने वाले नतीजे हैं। इन्हीं के दरसे देश आपस में कॉंपिटिशन को रोकर साथ काम करने लगते हैं। economic interdependence यानि अपनी economy चलाने के लिए ये ज़रूरी है कि दूसरे देशों की economy भी चलती रहे। ये economic interdependence पॉलिटिकल रिस्क लेने की आदत को कम कर देती है। कुछ साल पहले की बात है climate change और terrorism और ऐसे ही दूसरे global मुद्दों पर दुनिया मिलकर काम कर देत अपने अपने national interest पर ज्यादा ध्यान देंगे। और ये घटनां दुनिया में realist international relation को पढ़ावा देने के लिए भी संकेत कर रही है। ऐसे नहीं है दोस्तों कि पहले कभी national interest के बारे में बात नहीं की गई। लेकिन national interest को अंतराष्टिय संधियों, agreements और mechanism के द्वारा आते जा रहे हैं। आज western दुनिया में income inequality बढ़ती जा रही है, job पर pressure बढ़ता जा रहा है और outsiders को पश्चिम के लोगों की life quality खराप करने का जिम्मेदार माना जा रहा है। ब्रेटिन का European Union छोड़ देना ऐसे ही बड़ा event था और Donald Trump का election जीतना भी ये संकेत देता है कि अब national interest दुनिया पर हावी हो रहा है। ऐसे में समाज के बड़े और असरदार लोगों यानि elite class के बनाए हुए विचार अब पुराने थाबित हो रहे हैं। और उनके द्वारा बनाए कई foreign policy भी सवालों के घेरे में खड़ी की जा रही है। साथी पिछले काफी दश्कों से चलत तो इनके लिए justification ढूनना कोई बड़ा काम नहीं रह जाएगा। वैसे भी कई बार इंसान काम पहले करता है और उसके कारण बाद में ढूनता है। globalization की वज़ा से देशों के बीच जो उच नीच पड़ी है वो भी इसमें एक बड़ा कारण है। एशिया में globalization की वज़ा से क पूरी दुनिया में बाकी नहीं रह गया है। खुद एशिया में भी globalization को कब तक celebrate किया जाता रहेगा। ये कहना भी अब मुश्किल हो गया है क्योंकि जब पूरी दुनिया इसका साथ छोड़ देगी तो अकेले एशिया के लिए globalization को पकड़ कर चलना काफी मुश्किल होग को भी मदद देने से हिचकिचा रहा है। globalization का विरोध करते हुए जो तरक दिये जाते हैं वो ये है कि उसके center में हमेशा लोगों का एक देश से निकल कर दूसरे देश की ओर immigration और job security रहती है। योरप और अमेरिका बार बार job security और ऐसे ही दूसरे economic logic का हवाला देते हुए globalization क वो सवालों के दाएरे में रखते हैं। अमेरिका के पूर्व राष्टपती डोनल्ड ट्रंप, global supply chain को अमेरिका में job चीनने का दोशी मानते थे और इतने सालों से global business जिन principles पर काम कर रहा था उन पर भी सवाल उठाते थे। जो भी हो, technology में lead लेने के लिए हमेशा talent की जरू जावों का प्रभाव हमारी आने वाली generation पर भी देखा जाएगा और इसका असर ये होगा कि दुनिया में शक्ती पाने के कई सारे रास्ते बनते जाएंगे और दुनिया मल्टी पोलर हो जाएगी। साथी शक्ती का कई देशों में बढ़ जाने से alliance discipline भी तूटने लगेगा यानि वो अपने साथी देशों के दबाव को मानने से इंकार कर रहे हैं क्योंकि जब शक्ती एक या दो देशों के हाथ में ही बनी रहती है तो दुनिया में अपने agreements को लेकर discipline भी बना रहता है। से भारत के साथ मिल कर काम कर रही है और रूस हमेशे से ही भारत का एक geopolitical partner बना हुआ है। साथ साथ ब्रिटिन के European Union छोड़ने के बाद योरोप के कई देश अब भारत के साथ अपने संबंध मस्बूत करने में लगे हुए हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि एशिया में balance बन सीखनी पड़ेंगी जिनकी चर्चा हम अगले एपिसोड में करेंगे। मौके हो सकते हैं इस पर भी नज़र डाले। पर इस एपिसोड में हम भारत को एक उभरती हुई ताकत और उसके strategic culture को समझनी की कोशिश करेंगे। इस एपिसोड की शुरवात में लेखक S.J. शंकर ने जर्मन कवी गोथे के एक quotation से की है। गोथे ने कहा था कि जो देश अ मौचूती वाली दुनिया में लगातार अलग-अलग देशों की values और interests आपस में टकरा रहे हैं। तो ऐसे में global politics के लिए कई challenge खड़े हो जाते हैं। ऐसे ही महाभारत ने हमारे लिए ऐसी स्थिती से पैदा होने वाले challenges से निपटने के कई उधारन दिये थे। फिर भी एक लौती ऐसी non-European और non-Western power है जिसने दुनिया में अपनी धाक जमा कर रखी है। चीन की बढ़ते हुई ताकत का ये काधार उसकी संस्कृती का इतिहास भी है जिसकी मदद से चीन ने अपनी personality को लोगों के सामने रखा है। लेकिन भारत को चीन की पूरी तरह से नकल कर में बात करना नहीं भूलते क्योंकि आज Western Political Science में जो कुछ भी दिखाई दे रहा है उसकी बुनियात की कहानी भी इस किताब में बताई गई है। इसी तरह भारत के Cultural Heritage को समझने के लिए हमें महाभारत की ओर लोटना होगा। अब अजीब बात ये भी है कि America के scholar भारत के बार पर जो भी विज़ार किये गए हैं उनकी जड़ें हमें महाभारत में मिल सकती हैं। चाना के के अर्थिशास्त्र की तरह महाभारत में भी सिर्फ गवर्मेंट चलाने के प्रिंस्पल ही नहीं दिये गए बलकि असल जिन्दगी में आने वाली सिच्वेशन से किस तरह निप स्याएं रिस्क और सेक्रिफाइस जैसे मुद्व पर भी गहराई से बात करती हैं। इसी किताब में एक भाग वो भी है जिसकी पॉलिसी को इंप्लिमेंट करना बहुत बहादुरी का काम हो सकता है। महाभारत के उस सबसे जरूरी भाग का नाम है भगवत गीता। इसके अ बाहरी ताकतों के प्रभाव को समझने के लिए महाभारत बहुत एहम किताब साबित हो सकती है। महाभारत एक कॉंपटिशन के कॉंफ्लिक्ट में बदलने की कहानी है क्योंकि बच्पन से पांडवों और कॉर्वों के बीच जो कॉंपटिशन था उसी की वजह से आगे चल मर्टिपोलर है जहां भारत में कई सारी ताकतें एक दूसरे को बैलेंस करने में लगी हुई हैं। लेकिन जैसे ही महाभारत की दो बड़ी ताकतें आपस में लड़ने लगती हैं तो बाकी की ताकतों को भी दोनों में से किसी एक की साइट लेनी पड़ती है। और यही फैसलों से होने वाले असर और नतीजों से डर कर कोई फैसला लेने से घपरा जाता है। अनी लोगों की रक्षा के धर्म का पालन पूरी तरह रियलिस्ट हो करना चाहिए। हम अकसर ऐसा सुनते हैं कि भारत को टेरिरिजम और पाकिस्तान से हमेशा लड़ते हुए ही रहना होगा। और भारत के सामने आज जो समस्याए हैं उनसे छुटकारा पाना मुम्किन नहीं है। लेकिन महाभारत में कृष्ण ने हमें बताया कि अगर हमारे सामने कोई responsibility है तो हमारा फर्ज बनता है कि हम उसे सबसे पहले पूरा करें। बिना इस बात की परवा किये कि उसके नतीजे क्या निकलेंगे। अपनी एक quality पर खास दोर पर ध्यान देना चाहिए और वो quality है अपनी responsibility को दिखाना। अरजुन ने जब आखिर कार लड़ाई में हत्यार उठाय थे तो वो सिर्फ अपनी duty की वज़ा से ऐसा नहीं कर रहे थे। बलकि उनके मन में सबर और अपने लोगों के लिए सहनुभूती भी थी। ऐसे में अरजुन एक ऐसे warrior थे जो लड़ाई करने से हिच कि जा रहे थे। और कृष्ण भी कुछ ऐसे ही warrior थे जिन्होंने अपने दुश्मन शिशुपाल को सो बार माफ करने के बाद आखिर उन पर हत्यार उठाय था। ये भी दुनिया में उभरती हुई ताकतों के लिए एक संदेश है कि जब बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ जाए तब हमें अपनी शक्ती का एसास लोगों को करवाना चाहिए और सही माइने में भारत को इस प्रॉब्लम से जूजना पड़ा है। कि भारत अपनी ताकत का इस्तमाल जब मर्जी करते रहे क्योंकि इस मामले में अमेरीका का भी एक्सपीरियंस एराक और वियतनाम में खराबी रहा था और इसलिए ऐसे तर्यकों का इस्तमाल महा भारत के अनुसार हमें उन दुश्मनों पर करना चाहिए जो लगतार हम पर ह खत्रा बने हुए हूँ और सेना के बजाए उनको ही चुन लिया जबकि दुरियोधन श्री कृष्ण की एहमियत को समझ नहीं पाया आज भारत के लिए भी यह ज़रूरी हो गया है कि वो पारंपरिक सेना के साथ साथ आम आर्टिफीशल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, डेटा अनेलिटिक्स, टे इर्देव भी एक ब्रहमण का रूप लेकर कर्ण से उसके कवच कुंडल मांग लेते हैं कि अर्जुन उसका वध कर सके यह सारे उधारन हमें बताते हैं कि कई बार इस्थितियां ऐसी होती हैं जिनमें हमें रूल्स तोड़ने पड़ जाते हैं ऐसे में भारत भी अगर जिसे कई उधारन मिलते हैं जिनमें कोड आफ कंडक्ट को तोड़ कर जस्थिस करने की कोशिश की गई थी खुद दुरियोधन को भी ब्लो दा बेल्ट वार करके मारा गया था और दुरोनाचारे के बेटे अश्वत्थामा के जिन्दा रहते भी ये अफवा फैलाई गई क अश्वत्थामा मारा गया है जिससे दुरोनाचारे भी लड़ना छोड़ दें और उन्हें मारा जा सके एक और पांड़ों ने जहां इन नियमों को तोड़ा तो कौर्वों ने भी अरजुन के बेटे अभीमन्यों को धोखे से मारा दुरोनाचारे से जुट बोल कर उन्हे मारा गया तो दुरोनाचारे के बेटे अश्वत्थामा ने रात में पांड़ों के केम्प में जाकर उनके बच्चों को मारा डाला था इससे ये साफ दिखाई देता है कि अगर हम कुछ खास चीज़ों को पराप्त करने के लिए नियम तोड़ते भी हैं तब भी उनका आतंगवाद से लड़ाई लड़नी पड़ती है और किसी भी देश के लिए स्टेट के द्वारा फैलाई जाने वाले आतंगवाद से लड़ना बहुत मुश्किल काम है भारत के कई बार दोस्ती का हाथ बढ़ानी के बावजूद भी बदले में आतंगवादी हमले ही मिले और तो और पाकिस्तान जैसे देश भारत को नुकलियर हत्यारों की धंकी भी देते हैं ऐसे में भारत के पास नियमों के हिसाब से चलने का आप्शन नहीं रह चाता और हमें आतंगवाद को रोकने के लिए कई रूल्स को तोड़ना भी पड़ सकता है महभारत के अलावा भ कुछ लालच या पैसो की मदद देकर अपना काम निकरवा लेना दंड कार्थ है सजा का डर दिखाना या फोर्स का इस्तिमाल करना जिससे अपनी बात मनवाई जा सके और आखिर में भेद का मतलब होता है कि किसी से कोई काम करवाने के लिए चलाकी का इस्तिमाल करना भारत उधारन के लिए इस किताब में लिखा गया है कि लड़ाई के दौरान हमें आवाज एस्ट से करनी चाहिए और हमला वेस्ट से मगर भारत में तो युद में चलाकी करने के बाद राजाओं में गिल्ट भी पाया जाता था लेकिन चीन में गिल्ट और शक की बजाए इस तरह जंग जीतने पर राजा को ग्लोरिफाई किया जाता है आधुनी के तिहास में इंग्लेंड ने यही स्टेडिजी कोलोनिलिजम की दौर में अपनाई थी जब भारत के साथ साथ दुनिया के कई देश ब्रेटन और यॉरोप के दूसरे देशों के कबसे में थे भारत जैसे देशों पर राज करते हुए इंग्लेंड कहता था कि इसमें भारतियों की ही भलाई है लेकिन भारत के साथ हमेशा ये प्राब्लम बनी रही कि हम पॉलिसी और अग्जेक्टिव में फर्क नहीं कर पाते थे इसलिए 1950 के दशक में हम एशिया के सभी देशों के आपस में भाई चारी की बात करते थे और उसी दोरान चीन हम पर हमले की तैयारी कर रहा था महाभारत में एक और किरदार था जिसकी चर्चा बहुत कम होती है लेकिन उसका रोल बहुत कमाल का था और उस किरदार का नाम था सुशर्मा वो त्रीगत्र राज के वारियस का नेता था ये लोग कौरवों की तरफ से लड़ाई में उतरे थे और अरजुन से खास दुश्मनी रखते थे कौरवों को पांडवों के खिलाब भलकाते हुए सुशर्मा ने अग्यात्वास में रह रहे पांडवों को विराट राज से भगानी की योचना बनाई थी कौरवों के साथ मिलकर सुशर्मा ने प्लान बनाया कि वो युधिस्टिर को जिन्दा पकड़ कर कैदी बना लेंगे और इस दोरान अरजुन युधिस्टिर की मदद ना कर पाए इसलिए सुशर्मा अरजुन को लड़ाई के लिए ललकारेगा अरजुन ने सुशर्मा से वो लड़ाई जीत तो ली लेकिन उसके पीट पीछे उसके बेटे अभिमन्यू को मार दिया गया ये कहानी हमें बताती है कि छोटी से छोटी दुश्मनी भी सामने वाले को नुकसान पहुँचाने के चक्कर में हमें खुद ही बरबाद कर सकती है माभारत की पूरी लड़ाई में सबसे बड़ा और एहम फैक्टर थे श्री कृष्ण उनकी खासियत थी कि वो छोटी मोटी लड़ाईों से उपर उटकर बड़ी पिक्चर देख सकते थे फिर उसके हिसाब से स्टेटीजी बनाते थे इसी वज़ा से कृष्ण हर बार एहन मौके पर कुछ खास सॉलूशन के साथ हमेशा मौजूद रहते थे और उन्होंने ना सिर्फ पांडवों को लड़ाई में जीत दिलवाई बलकि उनकी पक्ष में नरेट भी तयार किया और लोगों के दिमाग में पांडवों को हीरो बना दिया वो कृष्ण ही थे जिन्होंने दुरोनाचारे, करण और दुर्योधन को माणने के तरिके पांडवों को बताये थे क्योंकि श्री कृष्ण ने ही उन्हें पहले से एक बड़ी लड़ाई के लिए तयार रहने के लिए कह दिया था अब इसे हम चाहे क्रिष्ण की चलाकी कहें या call to action लेकिन इतना तो तैह है कि क्रिष्ण की strategy के विना महाभारत की लड़ाई पांडव कभी जीत नहीं सकते थे बात सिर्फ इतनी सी नहीं है कि क्रिष्ण ने पांडवों को रास्ता दिखाया बलकि उन्होंने रास्ता दिखाते वक्त पाड़ों से कहा कि मेरे बताए रास्ते पर चलने के बाद उसके जो भी नतीजे होंगे उसकी सारी responsibility यानि जिपेंदारी मैं खुद लेता हूँ महा भारत नैतिक्ता की बात करते हुए भी वास्तों में नैतिक्ता के साथ साथ पावर पर लिखी गई एक कहानी भी है जिसमें कई बार पावर प्राप्ट करने के लिए एथिक्स से समझोता भी करना पड़ा था भारत के लिए इस किताब में कई सारी जरूरी बाते हैं आज जब दुनिया का हर एक देश दूसरे देश के खिलाफ है तो ऐसे में भारत को अपनी मदद खुद ही करनी होगी और महाभारत जैसे करंथों का सहरा लेकर एक ethical power यानी साफ सुत्री मेच के साथ ऐसा ताकतवर बनना कि दुनिया में हमारी बात का असर रहे ये दा इंडिय के सबक अपनी किताब दा इंडिया वे में भारत के तिहास पर बात करते हुए डॉक्टर एस जैशंकर अलबर्ट आइंस्टीन की एक थियोरी का उधारन देते हैं वो कहते हैं कि दुनिया के प्रसेद्ध साइंटिस्ट अलबर्ट आइंस्टीन ने थियोरी ऑफ काम बार-बार करता जाए और उसे हर बार अलग-अलग नतीजों की उम्मीद भी हो इसे इस तरह से भी समझा जा सकता है जैसे अगर कोई आदमी अलग-अलग कंडिशन में एकी ही तरह का काम करे और उसे नतीजे भी एकी ही जैसे चाहिए तो वो पागल-पनवाली हरकत कर है इस त्योरी को हमें वर्ल्ड पॉलिटिक्स की नजर से भी समझना होगा जहां हम अपनी पुरानी मानिताओं के साब से आज काम नहीं कर सकते और बदलते वक्त के अनुसार हमें अपनी स्टेडिजी भी बदलनी होती है आज दुनिया ना सिर्व बदल रही है बलकि इंट बदलाव से गुज़र रहा है अमेरीकी नेशनलिसम, चाइना का उदय, ब्रिटन का येरोपियन यूनियन छोड़ना आदी सब इंटरनेशनल ओर के सबसे ड्रेमेटिक बदलाव हैं हम पुराने रशियन अंपायर को लोटते हुए देख रहे हैं साथ ही इरान और टर्की अ एक जरूरी महादी बन गया है लेकिन हम यहाँ पर जियोग्राफी और पारन पर एक पॉलिटिक से अलगहट कर बात कर रहे हैं आप स्टेटिजी और नेशनल स्टेंड को एक ही नजर से नहीं देख सकते हैं और इस बदले वे दौर में टेकनोलोजी, कनेक्टिविटी और ट्रेट का प्रभाव पढ़ता जा रहा है आज के समय में दुनिया पहले से ज्यादा एक दूसरे पन्ने भर हो गई है और ऐसे में कॉम्पिटिशन को पहले से ज्यादा सीरियस तरेकर से लेने की जरूरत है इस बदली हुई दुनिया के साथ साथ भारत के भी पुराने पा आज भारत लगातार अपने पड़ोसियों का विस्तार कर रहा है और इसी क्रम में भारत ने अफरीका के कई देशों में नई एमबैसीज भी खुली हैं इस वक्त भारत के लिए जरूरी मुद्दों और रिलेशन्शिप दोनों में गहरे बदलावा रहे हैं इसलिए पुरा भारत की तरकी के बीच में दुनिया का कोई दूसरा देश नहीं आने वाला बलकि संभावना है कि खुद भारत के पुराने सिध्धान थी इसकी तरकी के आड़े आजाएं किसी भी देश की तरकी करने की निशानी है कि वो अलग-अलग परिस्तितियों को किस तरीके से भारत में भी हम पुराने नियमों और काईदों से लोगों का जड़ाव देख सकते हैं और यहां पर चीजों के नतीजों की बचाए उनके प्रोसेस पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है। अपनासर और एहमियत बढ़ा सकें। ऐसा करने के लिए अब हमें अपनी रिसेंट हिस्ट्री को गहलाई से पढ़ना जरूरी है क्योंकि सिर्फ इतना करने से ही हम बदले हुए एनवार्मेंट के हिसाब से रिस्पॉंट करना सीख जाएंगे। वरना भी हम पुराने सिध्ध और कॉंसेप्ट को ही आगे बढ़ाते रहेंगे। भारत का इतिहास हमें ये बताता है कि जब जब हमने दुनिया में चल रही जियो पॉलिटिक्स को समझ कर फैसले किये हैं तब तब हमारी इस्थिति दुनिया में मजबूत होती गई है। फिर जाहे वो साल 1971 का बंगलाद दूसरी तरफ बदली हुई परिस्थितियों को ना समझते हुए पुरानी मानेताओं पर चलने से हमने 1950 के दशक में चीन के साथ अपने रिष्टे बिगार कर देख लिए हैं। भारत के तिहास में साल 1962 में चीन से हार जैसा एक डाक मोमेंट भी आया था और सेक्योरिटी के इतने experience अपनी foreign policy को दوبारा जाच कर ठीक करने के लिए काफी एहम साबित हो सकते हैं। अब बात चाहे ऐसी घटनाओं की हो या international politics के trends की सबकी जाच और scrutiny यानि समिक्षा समय समय पर होती रहनी चाहिए जिससे उन से मिलने वाली सीख को हम सही धंक से इस्तिमाल कर सकें। अग कर नहीं कए। कम से कम उनकी कलपना तो हम आज कर ही सकते हैं। ऐसे ही भारत को भी अपने दौर में की गए गलतियों पर दोबारा सोच कर उनसे अपने काम की बाते निकाल लेनी चाहिए। अब हम इस पर बात करेंगे कि आजादी के बाद भारत की foreign policy किस तरह आगे बढ़त सकते हैं। इस दोरान दुनिया दो खेमों में बैठी हुई थी जहां एक और संयुक्त राज अमेरीका नाम की बड़ी शक्ती थी और दूसरी और सोवियत यूनियन। अमेरीका जहां capitalist economy और liberal democracy की वकालत करता था यानि अमेरीका का मानना था कि economy पर सरकार का कोई control नहीं होना चाहिए और देश की वैवस्ता डेमोक्रेसी के अधार पर चुनाओ करवा कर चलानी चाहिए। तो वहीं दूसरी और सोवियत यूनियन कमिनिजम के सिध्धान पर काम कर रहा था जिसके तहत economy पर भी सरकार का पूरा control था और वहां राज भी सिर्फ एक ही पार्टी का चलता और वो किन चुनाओतियों से गुजरी इसकी चर्चा हम आपके साथ आने वाले अगले एपिसोर्स में करेंगे। non-alignment movement कहा गया लेकिन ऐसा नहीं था कि इस दौर में भारत दुनिया से पूरी तरह से कड़ गया बलकि इसके उलट non-alignment movement के उस दौर में दुनिया ने कोरिया, वियतनाम, स्वेज नहर और हंगरी जैसे डिस्प्यूट में भारत की डिप्लोमेसी को जरूरी रोल निभाते ह कुछ सालों तक लगा कि जैसे भारत दुनिया में अपनी एक जगा बना रहा है, लेकिन साल 1962 में भारत और चीन के बीच हुई जंग ने इस सपने को तोर दिया, साथी भारत की डिप्लोमेसी के इस पहले पीरियट को भी खत्म कर दिया, साल 1962 की लड़ाई में हुई भारत की हार ने ना सिर्फ भारत के रुदबे को कम कर दिया, बलकि अफरीका और एशिया के देशों को साथ लेकर चलने की भारत की रणनीती को भी सवालों के घेरे में लाकर खड़ा कर दिया, इसके बाद आता है हमारी विदेश नीती का दूसरा फेस, जो साल 1962 से 1971 तक चलता है, भ पहली बार भारत ने नैशनल इंट्रेस्ट के लिए नॉन अलाइन्मेंट से भी पाउं पीछे कीजे, मगर भारत की स्टैटिजिक पोजीशन के साथ साथ कश्मीर में मुद्दे पर बाहर का प्रेशर पढ़ने लगा, खास कर अमेरीका और ब्रिटन भारत पर दबाव डाल कर पाकिस्तान की ओर चुकने लगे, लेकिन दुनिया भी दो गुटों में बटी हुई थी, इस दौर में भारत ने सोवियत यूनियन के साथ साथ अमरीका के साथ भी संबंद बनाने की शुरुआत की, ये दौर था जब दोनों सुपर पावर, देश का इंट्रेस्ट बलकि दोनों सुपर पावर देशों से भी एक साथ निपट रहा था, भारत की डोमेंस्टिक पॉलिटिक्स के लिए ये एक ऐसा वक्त था जब हालात देश के अंदर भी खराब हो रहे थे, क्योंकि एकॉनमी के खराब होने से लेकर, रोज रोज होने वाली हरतालों थक ने सरकार के कामकाज को मुश्किल बना दिया था, लेकिन ध्यान देने वाली बात ये है कि इस दोर में इतने बड़े हुए स्ट्रेस के बावजूद भारत को कोई बड़ा नुकसान नहीं उठाला पड़ा, फिर साल 1971 से 1991 तक भारत की फॉरें पॉलिसी का तीसरा फेस चलता है, ये वो दोर था जब साउतेशिया में भारत का प्रभाव सबसे ज्यादा देखा गया, इस फेस की शुरुआत हुई भारत पाकिस्तान के साल 1971 के युद्ध से, जब भारत ने पाकिस्तान के लगभग एक लाख सैनिकों को सरेंडर करवा कर लड़ाह में चीत हासल की और बां असल ऐसा उस वक्त श्री लंका की सरकार तमिलों के मुकाबले सिंगलियों को ज्यादा फायदा पहुचा रही थी, साथ ही तमिल को हटा कर सिंगली भाशा को वहाँ एकलौती औफिशली भाशा बनानी की भी कोशिश की गई, ऐसे में श्री लंका के तमिल बुरी तरह से लिबरेशन टाइकर्स ऑफ तमिल इलम यानी लिटे, वही भारत सरकार ने वहाँ चल रहे सिविल वार को खत्म करने के लिए अपने सेनिकों को भीजा, जिसे इंडियन पीस कीपिंग फोर्स यानी IPKF कहा गया, लेकिन श्री लंका में भारत के इन सेनिकों का स्वागत और भी ज्यादा हिंसा और मार कार से किया गया, देखते ही देखते श्री लंका में हालात और ज्यादा बुरे हो गए, आखिरकार भारत को अपने सेनिकों को वापस बुलाना पड़ा, साल 1971 में भारत के लिए एक और चनौती हमारे पड़ोस में खड़ी हो रही थी, जहां पहल तो अमेरिका और पाकिस्तान अपस में दोस्ती कर चुके थे और दूसरी और अमेरिका और चीन भी एक दूसरे के करी बागए थे, तो इस दोरान भारत ने सोवियत यूनियन के साथ एक ट्रीटी करते हुए अपने आपको थोड़ा सा सोवियत गुट की और चुका लिया, बाद तो हालात और बुरे होते गए और साल 1991 में भारत को एक economy crisis का भी सामना करना पड़ा ऐसे में अपनी foreign और domestic policy को दुबारा चांच कर ठीक करने के अलावा भारत के लिए दूसरा कोई चारा नहीं बचा था सोवियत union के बिखरने के बाद दुनिया थोड़े समय के लिए unipolar हो गई यानि अब दुनिया में सिर्फ एक ही ही महाशक्ती बच गई थी जिसका नाम था United States of America इस दौर में भारत की foreign policy के चौते phase की शुरुआत हुई इस वक्त भारत अपना एक पुराना साथी खो चुका था और दुनिया अब पूरी तरह बदल चुकी थी ऐसे दौर में अब भारत को अपनी strategy के बारे में दोबारा से नए ढंग से सोचने की जरूरत थी चौते phase में भारत ने अपनी economy में बदलाव करते हुए खुद को एक open market बनाया और यहां दुनिया भर से investment को ने होता दिया गया यह भारत के stand में एक बहुत बड़ा बदलाव था क्योंकि इससे पहले भारत समाजवाद के सिध्धान्तों पर काम करता था जिसके तहट ज्यादा तर बड़ी इंडस्ट्रीज पर सरकार का हक रहता था लेकिन अब ज्यादा से ज्यादा प्राइवेट इंडस्रीज खोलने की योचना बनाये गई इसके बाद foreign policy की नजर से भारत सरकार ने look east policy की शुरुबात की इसके तहट भारत में अपना सारा ध्यान साउथ इस्टेशिया की देश जैसे इंडोनेशिया, मलेशिया और थाइलेंड आदी पर लगा दिया एकॉनमिक लक्षियों के अलावा भारत ने political नजरिये से इसराइल से करीबी बढ़ानी शुरू कर दी यही वो दौर था जब भारत और अमेरिका के बीच संबंद के पहले मकाबले बहतर हो रहे थे हलाकि इस दौर में भी भारत ने जरूरी मुत्वों पर अमेरिका की आलोचना करना बंद नहीं किया सिक्योरिटी यानि सुरक्षा की नजर से भारत को अब नुकलियर हतियार प्राप्ट करना बहुत जरूरी था क्यूंकि भारत का अपने पड़ोसी देशों से तनाव पढ़ता जा रहा था और अपनी स्टेटेजिक आटोनॉमी यानि बिना किसी डर के फैसले लेने की आजादी बचाने के लिए नुकलियर आप्शन का प्रयोग करना भारत के लिए जरूरी हो गया था साल 1998 में राजस्थान के पोकरंग शित्र में नुकलियर टेस्ट करके भारत ने अपने आपको एक परमाणू शक्ती घोशित कर दिया और इसके बाद पाकिस्तान ने एक साल बाद कश्मीर के कारगिल पर हमला कर दिया मगर इस हमले को नाकामियाब करने के बाद भारत की एकॉनमिक ग्रोथ लगतार बढ़ती गई और अमेरीका भी भारत का एक साथी देश बनने लगा था उस वक्त ऐसा महसूस किया गया कि दुनिया अब पहले से ज्यादा कॉम्पेटिशन में उतर चुकी थी और ऐसे में भारत के लिए भी और नए नए अफसरों की खिड़की खुलती जा रहे थी दुनिया अब यूनी पॉलिरिटी से हटकर मल्टी पॉलिरिटी की वर बढ़ाई थी इसका मतब है कि अमेरीका के अलावा दुनिया के कई देश चोटी चोटी ताकतों के रूप में उभर रहे थे ऐसे में भारत ने भी दुनिया के अलग-अलग देशों के साथ साजेदारी करने का मन बनाया और साथ ही भारत की फॉरेंड पॉलिसी का पांचवां फेज शुरू हो गया फॉरेंड पॉलिसी के पांचवे फेज में भारत धीरे-धीरे दुनिया की एक बैलंसिंग पावर बनने लगा यानि भारत अब एक ऐसी जगा पहुंच गया था जहां वो किसी देश को मनमानी करने से रोख सके दुनिया में भारत की एक अलग जगा बनने लगी थी और उसकी कही हुई बात का असर भी होने लगा था वहीं भारत के इस बड़े हुए कट की एक चलक हमें इंडिया अमेरीका निकलियर डील में भी देखने को मिली और इंडिया के यूरप के बाकी देशों के साथ संबंधों में भी इसके उधारन देखे जा सकते हैं ठीक इसी समय इंडिया क्लाइमिट चेंज और इस्ट्रेट जैसे मुद्धों पर चीन के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहा था और दोनों ही देश रूस के करीबी सहयोगी बने हुए थे इसी तोरान ब्राजील, रूस और साथ अफरीका के साथ भारत और चीन ने मिलकर ब्रिक्स नाम का एक बड़ा फोरम बनाया जहां ये सभी उभरती हुई एकोनोमी अपने विकास को लेकर चर्चा करते थे इस दोर को भारत के लिए एक period of opportunity कहा जा सकता है लेकिन इसके बाद धीरे धीरे भारत की condition में ऐसे बड़ा हुए कि साल 2014 तक आते आते ये phase भी खत्म हो गया और भारत की foreign policy का छटा phase शुरू हुआ जो आज तक चल लाहा है foreign policy के इस दौर में चीन भी दुनिया की एक बड़ी ताकत बन गया और दुनिया के लगभग हर हिस्से के साथ चीन की अपनी partnership शुरू हो गई इसलिए भारत को अब अपनी foreign policy में बदलाव लाना बेहत जरूरी हो गया वहीं अमेरिका की position अब पहले की तरह नहीं रही और वो किस तरह जुकेगा ये कहना भी आसान काम नहीं था क्योंकि इराग की लड़ाई के बाद अमेरिका की resources कम पढ़ने लगे और वो बाहर के मामलों में दखल अंदाजी करना कम कर चुका था और सालों से अफगानिस्तान में लड़ रहे अमरीकी सेनकों को भी अमरीका ने अपने देश बुला लिया था बीटे कुछ समय से योरोप भी अप सिर्फ अपने देश के अंदर ही ध्यान लगा रहा था और बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है इससे अपने आपको कार चुका था वही जापान अब दुबारा दुनिया के मसलों पर बोलने की कोशिश कर रहा था लेकिन उसका ये विकास भी बेहत धीमी गती से चल रहा है इसे बीच साल 2008 में एक financial crisis ने कई देशों की अर्थवयवस्था को हिला कर रख दिया और भारत और एशिया के दूसरे देश भी इस financial crisis का शिकार हुए थे इस crisis के बाद global economy को फिर से balance करने के लिए नए तरिकों के बारे में सोचने की जरूरत थी और इसी के बाद से दुनिया में कई सारी शक्तियों का उदय एक साथ होने लगा जिसके बाद दुनिया सही माइनों में मल्टी पूलर बन गई फिलाल ये साफ है कि अब दुनिया में योरोप और अमेरीका जैसे गिने चुने बड़े प्लेयर्स नहीं थे बलकि प्राजील, रूस, भारत, साउथ कोरिया, जैपान, आस्टेलिया और कैनड़ा जैसे और भी कई सारे देश अपनी अपनी आवाज मस्बूत कर रहे थे इस फेज की शुरुआत में भारत ने अपनी फॉरिन पॉलिसी में किस तरह के बदलाव किये और किन नीतियों पर हम आज भी चल रहे हैं, इसकी चर्चा हम एस जैशंकर द्वारा लिखी गई इस बुक समरी के अगले एपिसोड में करेंगे आज के भारत की फॉरिन पॉलिसी दोस्तो पिछले एपिसोड तक हमने भारत की फॉरिन पॉलिसी के पांच फेस जान लिए और साथी हमने जाना कि छटे फेस की शुरुआत साल 2014 से होती है अब इस एपिसोड में हम साल 2014 के बाद भारत की फॉरिन पॉलिसी में आए बदलावों पर जड़चा करेंगे और आज भारत इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में किस मुकाम पर खड़ा है और किन चनौतियों का सामना कर रहा है इस पर भी बात करेंगे जैसा कि हम अब तक जान चुके हैं साल 2014 के बाद दुनिया में UK, US और रश्या के अलावा और भी कई सारे देश चोटी चोटी शक्तियों के रूप में उभरने लगे थे दुनिया सही माइनों में मल्टी पूलर होने लगी थी और इसी वज़ा से अब भारत को अपनी फॉरेंड पॉलिसी में एक नई अप्रोच की जरूरत थी दुनिया के मल्टी पूलर होने के इस दौर में भारत ने पहले से ज्यादा एनरजेटिक डिप्लोमेसी चुनने का फैसला किया और ऐसा इसलिए हो पाया क्यूंकि अब भारत अपनी कैपेबिलिटी पर भरुसक करने लगा था और इसी सेल्फ कॉन्फिटेंस के चलते भारत बिना जुके दुनिया में अपना स्टेंड लेने के लिए आजाद हो पाया मगर ऐसा नहीं है कि भारत का ये कॉन्फिटेंस सिर्फ भारत तक ही सिमित था बलकि दुनिया के भी कई देश अब भारत की ओर उम्मीद भरी नजरों से देखने लगे थे धीरे धीरे भारत को लेकर दुनिया के नजरिये में आए इस बदलाव के पीछे एक फैक्टर यानि वच्छा तो भारत का एक बड़ी एकॉनमी के रूप में उभरना है तो दूसरा भारत के टैलेंटेड युवाओं की जरूरत आज दुनिया के कई बड़े देशों को है और इस वज़ा से भारत के हुमन रिसूर्स ने भी दुनिया में भारत की इज़त पढ़ाने में अपना एहम योगतान दिया है भारत की IIT जैसे संस्थानों से पढ़कर निकले युवा आज दुनिया की बड़ी से बड़ी कमपनी संभा रहे हैं आज पश्चिम के देश और अमेरीका ना सिर्फ भारतियों पर भरूसा करते हैं बलकि वो ये भी जानते हैं कि अगर उन्हें तरक्ती करनी है तो भारतिये टैलेंट की जरूरत तो पढ़ेगी है इसके अलावा भारत सरकार भी साल 2014 के बाद से अपनी एक्टिवनेस यानी सक्रियता को बढ़ाती जा रही है एक वक्त दुनिया में होने वाले कई बड़े समझावतों में भारत अपनी आवाज मस्पूती के साथ रख रहा है इसका एक उधारन साल 2015 का पैरिस क्लाइमिट चेंज एग्रिमेंट है जहां भारत ने अपना पक्ष बेहतरीन तरीक से रखा था 1980 के दशक में दुनिया को मुख्य रूप से दो भागों में बटा हुआ माना गया और ये दो भाग थे नॉर्थ और साउथ इसके बाद ये माना जाने लगा कि नॉर्थ के जो देश है वो अमीर और विक्सित देश है वहीं साउथ के देश गरीब और विकाशील देश है नॉर्थ में योरोप, अमेरीका, कैनेडा, रूस और चीन जैसी बड़ी एकनोमी जाती थी और साउथ में अफरीका, डक्षन अमेरीका और डक्षन एशिया के देश इस डिविजन को ध्यान में रखते हुए साल 2014 के बाद भारत ने साउथ के देशों की बहुत मदद की है चाहे वो लोन देकर हो या उन देशों में इंफ्रास्ट्रेक्चर का निर्मान करके इसके साथी भारत ने अपने नेबर हुट यानि पड़ोसियों का विस्तार करते हुए दक्षन एशिया के बाहर के देशों से भी दोस्ती करने की कोशिश की है हानकि ये भी सच है कि भारत की फॉरेन पॉलिसी के हर फेज में उतार चड़ाव रहे हैं और हर फेज खत्म होने के साथ ही दूसरा फेज शुरू हो जाता है साल 1971 की लड़ाई और साल 1998 के नुकलियर टेस्ट जहां भारत की फॉरेन पॉलिसी की काम्याबी को दर्शाते हैं तो वहीं साल 1962 की लड़ाई में चीन से हार हमारी फॉरेन पॉलिसी के असफल होने की कहानी कहती है इसलिए जहां एक और हमें अपने पास्ट से चिपके रहने की जरूरत नहीं है वैसे ही हमें उन पुराने सबक की जरूरत पढ़ती जाएगी फिलहाल भारत के कई साथी देश आज बहुत तरक्य कर रहे हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि भारत ने पिछले सत्तर सालों में कोई तरक्य नहीं की हो आज हम इंडस्ट्रियल केपसिटी के साथ एक मॉडल एकोनोमी बन रहे हैं जबकि अपनी यात्रा के शिरुवात के दौरान हम खेती पर आधारित एक छोटी एकोनोमी थे हमने सिक्योरिटी के क्षित्र में भी बहुत तरक्य की है हालकि ये भी सच है कि आजादी के 70 से ज्यादा सालों के बाद आज भी हमारे बॉर्डर विवातों के घेरे में खड़े हैं साल 1965 से पहले भारत की कोशिश थी कि वो अमेरीका और रूस दोनों केम्पों से जो अपने काम की चीज़े हो निकाल सके इस दोरान भारत वेस्ट के देशों से एकॉनोमिक और अनाच की मदद लेने में काम्याब रहा और उसी दोरान सोवियत कैम्प की मदद से भारत अपना इंडस्रियलाईजेशन भी कर रहा था इसके अलावा सेक्योरिटी की जरूरतों के लिए भारत दोनों ही केम्पों से एक बराबर मदद लेने की कोशिश कर रहा था और इसमें उसे कुछ सफलता भी मिली हाँ आगे जाकर जरूर भारत सोवियत संग की तरफ थोड़ा स्यादा चुक गया वहीं एक दूसरे तरिके से चिन ने भी कुछ ऐसी ही कोशिश की है इसी दोरान पस्चिम के देश और अमेरीका के साथ भारत का संबंद आजादी के बाद एकॉनमिक, सोशल और पॉलिटिकल कारणों से बना हुआ था और कोल्ड वार की वज़ा से भारत पस्चिम के देशों क साथ अपनी करीबी को आगे नहीं बढ़ा पाया था तब सोवियत यूनियन के साथ सरकार दोरा कंट्रोल की जाने वाली एकॉनमिके मॉडल और इंडस्रियलाइजेशन के रास्ता भारत ने चुना, दोनों ही कुटों से बराबर दूरी रखने के कारण भारत को अपनी आज साइन्मेंट मॉव्मेंट की वजह से भारत को नए आजाद हुए देशों के बीच इज़त तो मिली, लेकिन उसे भारत की पॉलिसी मेकिंग और विकास को कोई रफ्तार नहीं मिल पाई, वैस्टरन देशों के साथ भी भारत का जो संबंध था, वो सिर्फ योरोप तक ही सी दोन में की बीच कर रहे थे, दूसरी और भारत लगतार सोवियत यूनियन की तरव चुक रहा था, और इसका एक फाईदा उन्हें यूनाइटेड निशंस में जमु कश्वीर के मसले पर हुआ, जहां सोवियत यूनियन ने भारत का साथ दिया, मगर भारत के साथ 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 सोवियत यूनियन के संबंद चीन के साथ भी बहतर हो रहे थे। इसलिए सोवियत यूनियन साल 1962 की लड़ाई में चीन के खिलाफ भारत की मदद करने के लिए आगे नहीं आया। हमें ग्लोबल पॉलिटिक्स को सही धंक से समझना है तो अमेरिका और चीन के आपस के मदभेदों को दुनिया में बढ़ती मल्टी पॉलिरिटी को और छोटी-छोटी शक्तियों के उद्य को समझना होगा। ये सब ही फैक्टर्स आज दुनिया की पॉलिटिक्स को चलाने वा अपने इंट्रेस्ट को पहचानने का होगा। ये जरूरी है कि हम ग्लोबल पॉलिटिक्स में क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते। इसका साफ साफ डिविजन हमारे दिमाग में किया जा चुका हो। आज हम देखते हैं कि भारत अपनी समुद्री शक्ती और समुद्र से को लेकर बहुत योश के साथ काम कर रहा है। इसके साथ ही यमन, नेपाल, इराक, श्री लंका, मौल्दीव, सीजी और मौनजंबिक जैसे देशों में मुसीबत आने पर भारत मदद के लिए सबसे पहले पहुँचता है। आज भारत लगभग सभी इंटरनेशनल और्गना करके उसका हैटकोर्टर भारत में बनाया जाए। ये सारे उधारन इसी बात को जाहिर करते हैं कि इंटरनेशनल सोसाइटी में भारत का गद पिछले एक दशक में कितना बढ़ क्या है। लेकर एस जैशनकर कहते हैं कि आज 75 सालों बात अगर हम भारत की फॉरेन पॉलिसी क यतिहास को मोड़ कर देखें तो एक मिली जुली पिक्चर हमारे सामने आती है क्योंकि हमारी फॉरेन पॉलिसी की शुरुआत में सारा ध्यान नैशनल डेवलेब्मेंट पर था और ये बात हमें माननी होगी कि उस दोरान हमने वास्तों में प्रोग्रेस भी की थी लेकिन व हर मामले में भारत से कई गुना ज्यादा आगे निकल चुका है अगर हमने इंटरनेशनल रिलेशन्स को सही धंग से समझा होता और ग्लोबल पॉलिटिक्स की बड़ी पिक्चर को देखते हुए काम किया होता तो शायद नतीजे कुछ और निकलते हैं मगर इसके बचाए हमारी हमेशा से एक जैसी फॉरेंट पॉलिसी चलाने की आदत नहीं हमें कभी अपनी नितियों की समिक्षक करने ही नहीं दी और नहीं कभी हमारी पर्फॉर्मेंस पहले से बेहतर हो पाई एक उभर्दी हुई शक्ती के रूप में भारत को अपनी फॉरेंट पॉलिसी के मामले में जितनी डिबेट की जरूरत थी उतनी कभी की ही नहीं गए आज हम एक बदलाओ की दौर में जी रहे हैं और हम पहले से ज्यादा कॉन्फिटेंट हैं साथ हम पहले से ज्यादा उम्मीदों के साथ अपने लक्ष को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं ऐसी जैशंकर कहते हैं कि आज भारत ना तुस रिस्क लेने से डरता है और ना हिस सपने देखना बंद करता है लेकिन इसके साथ ही लेकक का सुझाव है कि हमें अपने बॉर्डर को लेकर विवादों पर भी गहराई से सोचना चाहिए एक देश जो दुनिया की बड़ी ताकत बना चाहता है जो अपने बॉर्डर डिस्प्यूट सेटल किये बिना कभी इस दिशा में तरकी नहीं कर सकता इसके अलावा अपने देश के हर हिस्से को मेन स्टीम से जोड़ना और अब तक जिन अपोचुनिटी का इस्तेमाल नहीं किया गया है उन्हें ठून कर उनका पूरा फाइदा उठाना भी बेहद जरूरी है और आखिर में दुनिया में एक जरूरी रोल निभानी की और बढ़ते हुए भारत के लिए पहला कदम होगा कि हम पुरानी परंपराओं को छोड़ कर समय के अनुसार अपने आपको बदलना सीखें कोविट के बाद बदलती दुनिया दा इंडिया वे बुक की समरी सुनते हुए आप पहले एपिसोड से ही जानते हैं कि कीसवी सदी में दुनिया बहुत तेज रफ़तार से बता रही है आज दुनिया के सामने जितने बड़े संकट हैं उतना ही मस्पूत नेशनलिसम भी है और उतनी ज्यादा प्रतियोगिता भी बढ़ चुकी है इतनी चनौतियां आज दुनिया भर के अनिक्तेशों को जगरती जा रही है लेकिन एक वाइरस ने इन सारी परिशानियों को ठक दिया और दुनिया के सामने अब तक का सबसे बड़ा संकट लाकर खड़ा कर दिया दोस्तों हम बात कर रहे हैं कोरोना वाइरस की कोरोना वाइरस को आज किसी तरह के इंटर्डेक्शन की ज़रूरत नहीं है किसी फिल्म स्टार को भले लोग ना जानते हों लेकिन कोरोना वाइरस का नाम इस दुनिया के चोटे से चोटे गाउं का कोई बच्चा भी अच्छे से जानता और पहचानता है। उन गरीबों पर पड़ी जो लगातार मेहनत करके अपनी गरीबी से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन कोरोना ने उन्हें दुबारा गरीबी में पटक दिया। मदद से दूर पश्चिम के किसी देश में बना हुआ सामान भारत पहुचाया जा सकता है। और भारत में बना सामान योरोप के किसी देश भेजा जा सकता है। लेकिन कोरोना के दौरान एक समय मारकेट में दवाईयां, मास्क, सैनिटाइजर और टेस्टिंग किट जैसी चीज़ों की कमी से बड़े से बड़ा देश भी इसके खत्रे से जूच रहा था। ऐसे में ये लाजमी है कि हम इस बारे में बात करें कि इस पेंडेमिक के बाद ग्लोबल सप्लाई चेन और एकॉनोमी पर क्या प्रभाव पड़े होंगे। वहीं अमेरिका की भी इस पुरानी सोच को धक्का लगा था कि एक एकॉनोमी को सिर्फ प्रॉफिट और एड्मिनिस्टेशन पर ध्यान देना चाहिए। कोरोना वाइरस ने ये साबित किया है कि समाज के मुकाबले एकॉनोमी को प्रियोरिटी पर रखने से नुकसानी होते हैं। इसके साथ ही दूसरे देशों में जाकर बिजनिस करने को लेकर भी लोगों के मन में रिस्क की भावना बढ़ गई है। और सरकार के बनाए कानून कब किस मौके पर अचानक बदलने पड़ जाएं ये भी COVID-19 के बाद कहना मुश्किल हो गया है। इन सब के अलावा भी इंटरनेशनल सिस्टम पर इस महमारी ने बहुत सारे प्रभाव डाले हैं। फिलाल इतना तो तैय है कि कुरोना के बाद की दुनिया में हम गलोबलाईजेशन के खिलाफ उठी हुई आवाज में और ज्यादा बढ़ोतरी देखेंगे। दुनिया भर के अलग-अलग देश अपने अपने क्षित्रों में छोटे-छोटे संगठन बनाएंगे। जिनसे एमरजनसी के वक्त जरूरी समान को एक जगह से दूसरी जगह पहुचाया जा सके। ये बाद सच है कि इंटरनेशनल ट्रेड पहले भी बिना पॉलिटिक्स के नहीं हो पाता था। और पेंडेमिक ने तो अब इसमें और भी जान डालती है। आज इंटरनेशनल ट्रेड के कॉस्ट और रिस्क पर डिबेट पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। आज ना केवल जोग्रफी की नजर से देश आजाद रहना चाहते हैं बलकि देश अपने एकॉनमी को भी आजाद रखकर इतना मस्बूत करना चाहते हैं कि मुश्किल हालात में उन्हें किसी और देश के भरोसे ना पैटना पड़े। आज दुनिया में भरोसे मंद साथी देश की परिभाशा बहुत बढ़ी हो गई है क्यूंकि सिर्फ उस देश को दोस्त नहीं माना जा सकता जो हमें टेक्नॉलोजी या इंफ्रस्ट्रेक्चर में मदद करें बलकि इसके लावा एमर्चंसी के हालात में अपने रिसोसे से हम मदद देने वाले देश को हम अपना दोस्त कहेंगे गवर्नेंस को लेकर भी अब डिबेट पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई है आज दुनिया में जो भहस चल रही है वो गवर्नेंस के नेचर को लेकर चल रही है और सरकार को रक्षा और एकॉनोमी जैसे मुद्दों के अलावा हेल्थ और हुमन सेक्योरिटी पर भी ध्यान देना चाहिए या नहीं वहीं ट्रेट के लिए दूसरे देश पर निर्भर रहने का विशय आज एक संसिटिव मोड ले चुका है पिछले एक दशक से भी ज्यादा समय से हम देख रहे हैं कि ट्रेट के मामले में जो द लूशनरी ताकतें और हिंसा का प्रभाव बढ़ता हुआ साफ देखा जा सकता है और शांतिपून तरीके से सत्ता में आने की बचाए हंगामा करने की आदत पूरी दुनिया में तीजी से फैल रही है संभावना है कि इस तरीके की घटनाएं हम आने वाले नस्दी की भवि कह सकते हैं इस पैंडेमिक के दोरान हमने ये भी देखा कि सभी देश अपनी हेल्थ सेक्योरिटी गोल्स यानी लक्ष को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कोई भी दूसरे देशों के बारे में सोचने की फुरसत नहीं निकाल रहा है जहां ऐसे वक्त में कुछ दे में सोचकर कह सकते हैं कि ये इसलिए हुआ क्योंकि देशों के बीच वाइरस की वज़ा से पैनिक जनरेट हो गया था लेकिन असल में ये हमें इंटरनेशनल रिलेशन्स में देशों के वैवाहर की हक्तिका दिखाती है अगर सभी देश मिलकर किसी समस्या को ठीक नहीं कर प नैशनल सोसाइटी एक फेलियर ही साबित हुई है कोरोना के दौरान कोई भी देश दुनिया को प्रॉपर लिडर्शिप नहीं दे पाया नहीं सबी देश मिलकर कोई एक अजंडा या दिशात्य कर पाए लेकिन लेखक एस जेशनकर एक सवाल ये उठाते हैं कि कोरोना भारत जिस इस्तिती में है वहां से चुप बैटने की बिलकुल जरूरत नहीं है ये बात हम क्लाइमिट चेंज और ग्लोबल कनेक्टिविटी जैसे मुतों पर देख चुके हैं जब दुनिया ने भारत की कही बात को बहुत गौर से सुना था भारत को अपनी जिमेदारी का तेजी से आगे भी बढ़ना है अंतराश्टी लेवल पर भारत का रास्ता उसे बड़े हुए कॉन्फिटेंस और बड़ी अचीवमेंट्स की ओर ले जाएगा इस सब के लिए भारत को किसी और देश पर निर्भर रहने की बचाए सेल्फ रिलाइंस यानि आत्म निर्भर पर भरुसा करना होगा और सेल्फ रिलाइंस के साथ सेल्फ कॉन्फिटेंस भी भारत के लिए उतना ही जरूरी है इस वक्त भारत के लिए कॉन्फिटेंस जुटाना इतना मुश्किल भी नहीं रह गया क्योंकि पिछले कुछ सालों में जिस तरीके से अलग-अलग भी खुद ही ढूनने होंगे लेकिन इसके साथ ही उसे दुनिया में बढ़ रहे कॉम्पेटीशन का भी मुकाबला करना होगा क्योंकि हमारे बरताव की वजह से दुनिया में हमें किसी काटेगरी में रखने की कोशिश की जाएगी और भारत का भी किसी आडियोलोजिकल बै एक बहुत रिस्क भरा काम हो सकता है लेकिन आज एक confident भारत को इन debate में भाग लेकर दुनिया में rebalancing का काम करना होगा भारत का दुनिया में उदय एक बिना ending की story है आगे की भारत की यात्रा आराम दायक होगी ऐसा कहना आज मुम्किन नहीं है क्योंकि कई बार तकलीफों की वचें हमारे हाथ में नहीं होती लेकिन हर generation को अपनी विरासत आगे वाली generation को देनी ही होती है और उमीद की जाती है कि जब हम अपनी विरासत आने वाली generation को दे रहे हों तो उसमें अपनी ओर से कुछ contribution करके ही दें ये काम करने के दौरान हमें लगातार अपने past की गलतियो को सुधारते हुए फ्यूचर पर ध्यान लगा कर काम करना होगा। बेहतरीन पॉलिसी मेकिंग के लिए हमेशा रिव्यू और प्लैनिंग दोनों की जरूरत एक साथ पढ़ती है। कोरोना के एक्सपिरियंस ने भी हमें ये सीखती है कि कई बार हमें उन परिस्तितियों का साम हमेशा तयार रहना चाहिए जो किसी भी हालत में काम कर सके। भारत को अपने अंदर एक competitive spirit का विकास करना होगा। और strategy के मामले में अपने आपको हमेशा alert रखना होगा। दरसल दुनिया आज वो नहीं रही जो कुछ समय पहले हुआ करती थी। दूसरे world war के बाद शायद क पहल रही है। आज दुनिया अपने आपको कोरोना जैसी दूसरी समस्याओं के लिए तयार कर रही है। और इस दौरान कुछ देश कोरोना से होने वाले असर से लड़ने के लिए पहले से तयारी कर चुके हैं। आगे ना केवल भारत के लिए बलकि पूरी दुनिया के लि पहले से ज्यादा बढ़ने ही वाली है लेखक S. जैशनकर कहते हैं कि वैसे भी कुरोना के बाद दुनिया ने भारत का नमस्ते करने का अंदाज अपना लिया है अब इससे दुनिया का इशारही समझे कि आने वाला भविश भी भारत के लिए उम्मीदों से भरा होने वाला है कॉन्कुलूजन अच्छे रिष्टे बना कर रखें जिससे हम अपने लक्ष पूरे कर पाएं दुनिया की बड़ी शक्तियों के अलावा भारत को अपने नेबर हुट का विस्तार करते हुए अफरीका और इस्ट एशिया में भी अपनी पहुँच बनानी होगी दक्शन एशिया में चीन और ऐसे में पूरी दुनिया को भारत से बहुत सारी उम्मीदे हैं कि वो एक बड़ी शक्ति बनकर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में जरूरी भूमिका आदा करेगा। भारत के विदेश मंतरी एस जैशंकर ने इनही बातों को ध्यान में रखकर दा इंडिया वे नाम की एकिता किताब के माध्यम से हमारे सामने रखा है जिसे समझ कर हम आने वाले भविश के बारे में फैसला कर सकते हैं। हमने देखा है कि कैसे बीते दौर में भारत दूनों महाशक्तियों से दूर रहकर अपने फैसले ले रहा था और आज के दौर में हमें दुनिया की हर शक्ती के साथ कदम मिलाकर चलने की जरूरत महसूस हो रही है। इसके बाद भारत में गलोबलाइजेशन ने कदम रखा और ओपन माकेट एकॉनोमी के नाते भारत ने बहुत तरकिभी की। मगर आज कोरोना के विश में कदम रखने के बाद दुनिया गलोबलाइजेशन के खलाफ होकर अपने अपने नेशनल इंटरेस्ट को पूरा करने में लगी हुई है। ऐसे में भारत को भी आत्म निर्भरता पर जूर दे कर अपनी लोगों की भलाई के बारे में सोचना होका और साथ में इंटरनेशनल कम्यूनिटी का सदस्य होने के नाते अपनी जिम्मेदारियों के लिए जागरुग भी रहना होका। लेखक एस जैशनकर साल 2014 के बाद आए भारत की विदेशनीती में बदलाओ को बहुत गहराई से समझाते हैं। पूरी देशों के नजर में भारत उम्मीद की किरंड की तरहा वर्ल्ल ओर्डर में भी चमक रहा है। आज दुनिया पूरी तरहा मल्टी पूलर हो चुकी है और इसके साथ ही मल्टी लेटरलिजम का जमाना भी बीते दोर की बात हो गया है। ऐसे में भारत को अपने क्षित्र में ना केवल पकड़ मस्बूत करने की जरूरत है बलकि पूरे ग्लोबल साउथ का नेतरत्व करने की जमेदारी भी आज हमारे देश के कंदों पर आ पड़ी है। इंटरनेशनल सूलर अलाइंस और सागर सिधानत कर निर्मार करके भारत ने ना केवल इस जमेदारी को पूरा करने की कोशिश की है बलकि अपने नेशनल इंटरेस्ट को भी लगातार ध्यान में रखकर बहुत सोच समझ कर आके कदम बढ़ाए हैं। साल 1946 से लेकर 2020 की COVID-19 महमारी तक के इस पूरे ब्योरे को जानना अपने आप में एक बहुत रोमांचक सफर कैसा महसूस होता है। और किसी लाजवाब किताब के यही कुण है कि वो आपको अपने साथ एक यात्रा पढ़ ले जाए। और उस तोरान ना केवला आपका इंटरेटेन्मेंट हो बलकि आप ग्यान भी हासिल कर पाएं। विडियो को अन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना बहुमूलय फीदबैक कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें।